भगवान का दिया हुआ सब कुछ है तौलत है, शौरत है, इज़त है बस एक नेक और शरीप लड़का चाहिए था वो तलाज भी आज खतम हो गई मुझे तुम बहुत पसंद आये तुमारे घरबालों को संजना पसंद है इसे और खुशी की बात क्या हो सकती है भाई सब, तेरा तारीक को संजना का बर्दे है मैं यह सोच रह था कि अगर उसी दिन एंगेजमेंट हो जाए इतनी जल्दी कैसे तयारियां हो जाएंगे भाई सब तयारियों का क्या होता है सिरफ चार कार्ट चापने होते हैं, चार लोगों को बुलाना होता है और दो अंगूठियां चाहिए होती है, बस और क्या लगता है मुस्ते जादा तुम्हें जल्दी है नहीं भाई सब कोई तकलीफ है तो कोई प्रॉबलम है, नो प्रॉबलम है अरे नो प्रॉबलम सार, आप तो को प्रॉबलम हो जाए नहीं सकती मैं आज आपके लिए एक नहीं दो नहीं तीन तीन खुशकब्रिया बाद में सुनाना पहले इन से मिलो यह संजना के होने वाले मंगेतर है नमस्ते जी नमस्ते जाने से पहले मुझे मिल के जाना समझ गया ना? समझ गया क्या हुआ भाई साब? बड़ी आजीब सी बात है हमारे जमाने में तो घरवाले बात करते थे लेकिन नहीं कोई बात नहीं भाई साब जब बोलेंगे मैं अपने घरवालों को आपसे मिलाने ले आँगा अभी दो दिन के बाद मेरे नए होटल की ओपनिंग है छोटी सी पार्टी रखिये ले आँगा जी ज़रूर ज़रूर ले आँगा भाई साब यह यह सब बिजनेस की बज़े से सिक्यूरिटी सिक्यूरिटी अगर आपर कोई आफट आगई तो यह लोग जान देंगे ले भी लेंगे क्यों पुछ रहे हो कुछ नहीं भाई सब अच्छल एक आदमी नहीं दो आदमी है वो काफी परेशान किया कौन है अब बड़े लेवल के आदमी है बाई सब बतादो लेवल में लाएंगे उनको अब रिष्टा जुड़ा है तुमसे तुमारी परेशानी है बगवान के दाय से इस शेर में हमको कोई परेशान नहीं कर सकता बताओ कौन है अब बस आपने इतना कह दिया काफी है बाई सब मैं खुद ही बात कर लूँ आंसे अच्छा बात कर लो नहीं तुम उससे बात कर रहा हूं पहुन के समझा दो यह कुआ अच्छा मजनु आपकर फिक हां और मजनु जए तो लड़के से मिला देता है क्यों से लड़के से वही संझना जी से प्यार करती है तेरा तारिकों मैंने मंगनी फीट कर दी है तर वो मेरा पेंटिंग वाला चोगरा उसका क्या होगा उसे निकाल दे पेंटिंग से वहां बेंडिंग बना कितनी मैनत करें चकर कर लड़के को अंदर कर आप बोलते बिलडिंग बना दे अरे मेनत किया इसका मतलब यह तो नहीं कि बहन की शादी कहीं भी करवा तो जल्दी जल्दी में उसकी शराफत में वराबर फेंट नहीं कर पाया देख संजना इस लड़के से प्यार करती है इसके घर वाले भी संजना को बहुत पसंद करते हैं अपने आप मामला फीट हो गया है तेरे वाले लड़के को थूक लगा दे सर मैं अपनी एक्सेटमे प्रिश्था कैंसल क्या बात करते हैं रिष्था कैंसल हमारे उदे भाई से हाथ मिला के गले मिलके रिष्था फाइनल करके गायब है नहीं मैं मंगनी और शादी के तैयारी करने गया था तो इसलिए थोड़ा लेट हो गया तूले अभी हमारी सिस्टर को किसी और से लव हो क्या मैं यह पूछ सकता हूं कि आप मेरे अंकल को इस तरह उठा कर क्यों लाए जो लोग हमारे फोन ने उठाते हैं उन्हें हमाई से उठा लेते हैं आपको क्या लगता है राजी इन्होंने रिष्था कैंसल कर दिया है यह बताने के लिए मुझे यहां पर उठा के लेके है रिष्था कैंसल समझो बात को हा लेकिन फिर भी अंकल ये बात प्यार से भी की जा सकती थी देखोड़ा वीजीली सट सॉरी टु आस अबे वोट ए बोलने दे तकलीफ हुआ बिचारे को बोल बोल अच्छा हुआ यह रिष्था आप लोगों ने खुद कैंसल कर दिया व वो लोग बहुत बड़े लोग हैं वो आप और आपके वो क्याना में उनका शेटी यास मिस्टर शेटी दस जन्लों को ऐसे यूई खरीच सकते हैं यास अब समझे मिस्टर मजनू भाई इसलिए हम लोग गायब हो गये यह सोचने के लिए कि तुम जैसे गुंडों से चुटकारा कैसे पाया जाए जिसका भाई ऐसा होगा उसकी बहन कैसी होगा और उसके माबब तो कैसे कैसे होंगे मैं मर भी जाता ना तो भी अरिश्टा नहीं करता मजनू भाई जिसे मरजी चाहे उठालेते है याद रखिए मिस्टर मजनू आपको भी कोई उठा सकता है ये बहुत हो गया है तेरा हमारे बाइको कोई चुबी लिए सकता चुबी नहीं सकता मुझे अगर किसी ने चुने कोशिश की न तो तुम लोग सोच भी निसकते हो तुमारा हाल क्या होगा डॉंट ट्राइटू टूच में यह लो मैंने फिर चुआ अब क्या कर लो गया है कौन है तेरे बीछे जानना चाहते हैं बात करना चाहते हैं उनसे यह लीजिए यह फोन मैं आपको नंबर लगा कर दूँ बात करें अप उनसे हैं मिम्मत है अपने क्या हुआ बोलती बंदो कही आपकी हैं हलो इधर देखे हैं तीसरी बार चुआ है तीसरी बार चुआ यह मच्छू प्रॉब्लम हो जाएगा मच्छू लिस्न मिस्टर मजनू इवर ट्राइड ट इसके पीचे कोई बुद बड़ा अदमी है लेकिन मजनू बायर उदेबाइसे बड़ा अदमी और कोन हो सकता है एक हो सकता है जोर्ज बुश हां अरे कैसे हैं मेरे साथ नमस्ते बाबी शेटी साहब होटल बड़ा शांदार बाए आपके इस वेरी नाइस अफ्यू दिख यह पार्टी में सब शरीफ लोग दिख रहे हैं खाली वाइट कॉलर वालों को बुला है ताके उनलों के बीच में उत्यपाई और हम भी शरीफ लगें आपको क्या लगता है यह शेवेव करके आप शरीफ लग रहे है अप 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 मंगनी का कार्टो मिल पर राज जी वो इसकी फैमिली की तर है बस आते ही होंगे देखा मामाजी रौनक देखी आपने है मुझे तो हसी उस पर आ रही है जिसको शेटी की बहन से प्यार हो गया है अंकल वैसे बुरी बात है किसी की बरबादी पर इस तर हसते नहीं है वैसे मुझे तो उस लड़के से ज्यादा उसके खांदान पर तरस आ रहे है सारी जिं वैसे लोगे ना जिनका रिस्ता हम लोगों ने ठुक राया था कपूर्ज दी क्रिमिनल्स अरे गुंगरुजी आप आप इस पार्टी में क्या कर रहे है ये पार्टी जिनोने दी है और जिनका ये शांदार होटल है ना उनकी बहन के साथ हमारे भांजे का रिष्टा तय जलो यार पता नहीं कहां से चले आथ है क्या का इसने क्या बोला ये ना थे अंकल जस्ट डून पे टेंचिन इस जलस कम लगा कपूर्ज क्रिमिनल्स आप इस बाइया राजीव के घर वाले आ गए ना माई भाई साहब बाई साव ये मेरे अंकल है और अर अंकल ये है मेरे बीया आ अंकल एपर दोक्टर है चल्दी आन में लाइंच मामी नहीं होश क्यों नहीं आ रहा है मुझे नहीं मारू आजव बेटा गुंगरू क्या करूं क्या करूं क्या करूं मैं होश में आकर क्या करूं साला जिस रिष्टे चम पीछा चुड़ा के भाग रहे थे मुझे क्या पता था कि वो रिष्टा हमारे पीछे पीछे भाग र अग्ताई कि अजया इस पत्लेंगॉ राजीम जा